जय हिंद साथियों, welcome to self study classes with Sumit Jain YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का इतिहास और ये भाग दो है। वर्ग तीन MP TET varg-3 के एग्जाम में आपका एक टॉपिक है पर्यावरण का अंतरिक्ष विज्ञान, ठीक है, उसी के बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। आपके अंतरिक्ष विज्ञान के दो पार्ट जो है अपलोड हो चुके हैं। पहला तो है आपके अंतरिक्ष वैज्ञानिकों का परिचय, ठीक है, वो जरूर देखें। दूसरा आपका इसका पार्ट है, उसके बारे में भी बहुत बताया है, और तीसरा ए पार्ट है, ठीक है, और एक और पार्ट आपका आएगा जिसमें आपको प्रश्न उत्तर करवाए जाएंगे, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा आपका अंतरिक्ष विज्ञान का चार पार्टों में खत्म हो जाएगा। जितने भी क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं वो सारे के सारे बताने का प्रयास किया है, ठीक है। तो वो जरूर देखें। पूरा पर्यावरण की जो है एक प्लेलिस्ट है, उसमें पूरी विस्तृत और जो आपकी टेस्ट सीरीज है उसको बताया गया, तो प्लेलिस्ट में पर्यावरण जरूर पढ़ लें, ठीक है। तो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप से नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ें, जहां पर आपको ये, ये वाली पीडीएफ और जितनी भी पीडीएफ होंगी सारी की सारी पीडीएफ प्रेषित की जाती हैं, तो टेलीग्राम ग्रुप में अवश्य जुड़ें। भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का इतिहास भाग दो, भाग दो है ये हम पढ़ने वाले हैं। इनसैट श्रृंखला, INSAT Indian national satellite system Bharat के दूरसंचार, प्रसारण, मौसम विज्ञान और खोज और बचाव आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए इसरो द्वारा शुरू किए गए बहुउद्देशीय भूस्थिर उपग्रहों की एक श्रृंखला है। कौन सी? इनसैट श्रृंखला। अब आपको याद रख लेना, ठीक है। और इसरो, इसरो की बात आई है तो इसरो का मुख्यालय कहाँ पर है? बेंगलुरु में। ये चीज सभी को याद रख लेनी। आपसे पूछा जाएगा इसरो का मुख्यालय कहाँ है, तब आपका उत्तर होनी चाहिए बेंगलुरु में, ठीक है। और वर्तमान जो अध्यक्ष हैं वो कौन है? तो के सिवन साहब वर्तमान में इसरो के अध्यक्ष हैं। सभी को याद रख लेना है। अठारह सौ तिरानवे में कमीशन किया गया इनसैट एशिया प्रशांत क्षेत्र में सबसे बड़ी घरेलू संचार प्रणाली है। यह अंतरिक्ष विभाग, दूरसंचार विभाग, भारत मौसम विभाग, ऑल इंडिया रेडियो और दूरदर्शन का संयुक्त उपक्रम है। कौन सा? ये जो, अ, अठारह सौ तिरानवे में किया गया कमीशन इनसैट, ठीक है। तो ये चीज आपको याद रखनी है। I R S, I R S के बारे में जान लेते, भारतीय रिमोट सेंसिंग उपग्रह I R S पृथ्वी अवलोकन उपग्रहों की एक श्रृंखला है जो इसरो द्वारा निर्मित लॉन्च और रखरखाव किया गया है। कौन सी? I R S. I R S के बारे में अगर आपसे पूछा जाता हूं कि निम्न में से बताइए I R S क्या है, तब आपका उत्तर होना चाहिए कि भारतीय रिमोट सेंसिंग उपग्रह I R S जो है वो पृथ्वी अवलोकन उपग्रहों की एक क्या है? श्रृंखला है। सभी को याद रख लेना है, जिसे क्या कहा जाता है? I R S कहा जाता है, है ना।
अब आईआरएस श्रृंखला देश को रिमोट सेंसिंग सेवाएं प्रदान करती है। भारतीय रिमोट सेंसिंग उपग्रह प्रणाली आज दुनिया में ऑपरेशन में नागरिक उपयोग के लिए रिमोट सेंसिंग उपग्रहों का सबसे बड़ा संग्रह है। ठीक है, I R N S S इनके बारे में पूछा जाएगा आपसे कि ये क्या है, I R N S S क्या है, इसके अंतर्गत क्या होता है। तो I R N S S Bharat द्वारा विकसित एक स्वतंत्र क्षेत्रीय नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम है। तो आपसे पूछा जाएगा कि I R N S S क्या है, तो चार विकल्प आपके सामने होंगे, तब आपको पता होनी चाहिए एक क्षेत्रीय नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम है I R N S S. ठीक है, तो यहाँ से इतने ऐसे क्वेश्चन बनेंगे आपके। यह भारत में उपयोगकर्ताओं के लिए सटीक स्थिति सूचना सेवा प्रदान करने के लिए डिजाइन किया गया है और साथ ही इसकी सीमा 1500 किलोमीटर तक फैला हुआ क्षेत्र है जो इसका प्राथमिक सेवा क्षेत्र है। ठीक है, I R N S S दो प्रकार की सेवाएं प्रदान करेगा, जैसे कि मानक स्थिति सेवा एस पी एस और प्रतिबंधित सेवा आर एस। तो आपको याद रख लेना है कि जो I R N S S S ये कितनी प्रकार की सेवाएं प्रदान करता है, दो प्रकार की करता है। ठीक है, एस पी एस और आर एस। ठीक है, ये चीज याद रखनी है। यह भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन द्वारा विस्तृत विकसित एक स्वायत्त क्षेत्रीय उपग्रह नेविगेशन प्रणाली है जो भारत सरकार के कुल नियंत्रण में है। इस तरह के नेविगेशन सिस्टम की आवश्यकता इस तथ्य से प्रेरित है कि ग्लोबल नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम जैसे जीपीएस की पहुंच शत्रुतापूर्ण स्थितियों में गारंटी नहीं है। अन्वेषण या फिर चंद्रयान, ठीक है, चंद्रयान के बारे में जानेंगे, इससे क्वेश्चन आपके जरूर पूछे जाएंगे। ठीक है, चंद्रयान फर्स्ट के बारे में देखें, चंद्रमा पर भारत का पहला मिशन था चंद्रयान फर्स्ट। मानव रहित चंद्र अन्वेषण मिशन में चंद्र ऑर्बिटर और चंद्रमा इम्पैक्ट प्रोब नामक एक प्रभावकार शामिल थे, है ना। तो 22 अक्टूबर 2008 को हरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से जो है वाहन को 8 नवंबर 2008 को चंद्र कक्षा में डाला गया था। इसने अवरक्त निकट और नरम और कठोर एक्सरे आवृत्तियों के लिए उच्च रिजोल्यूशन के रिमोट सेंसिंग उपकरण दिखाई दिए। तो आपको याद रख लेना, आपसे पूछा जाएगा कि जो चंद्रयान प्रथम था ये कब लॉन्च किया गया था, तब आपका उत्तर होगा 22 अक्टूबर 2018 को। कहां से? श्रीहरिकोटा, जिसे कि सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहा जाता है, और ये कहां पर है? तो ये सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र आंध्र प्रदेश है, सभी को याद रखना है। ठीक है, 8 नवंबर 2008 को चंद्रयान फर्स्ट लॉन्च किया गया था और चंद्रयान टू किया गया था 22 जुलाई 2019 को। ये सभी को याद रख लेना है। ठीक है, हाँ, इसकी 312 दिनों की परिचालन अवधि जो है दो साल की योजनाबद्ध के दौरान इसने अपनी रासायनिक विशेषताओं, तीन आयामी स्थलाकृति का पूरा नक्शा बनाने के लिए चंद्र सतह का सर्वेक्षण किया है। तो ये सारी की सारी चीजें जो मैं आपको बता रहा हूं कि ये पूछा जाएगा, उसको नोट्स अगर कर सको तो कर लेना। अब मंगलयान भी देख लेते हैं। मंगलयान के बारे में अंतरिक्ष में बहुत चर्चा में रहा था। Mangal orbiter mission M O M, जिसे अनौपचारिक रूप से मंगलयान के रूप से जाना जाता है। अब आपसे मंगलयान का पूछा जाएगा कि इसमें पूरा फुल फॉर्म क्या है, तो Mangal orbiter mission M O M का फुल फॉर्म है मंगल ऑर्बिटर मिशन, जिसे मंगलयान के नाम से भी जाना जाता है। 5 नवंबर 2013 को, ये भी आपको याद रख लेना है कि मंगलयान जो मिशन है कब लॉन्च हुआ था, तो 5 नवंबर 2013 को भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो द्वारा पृथ्वी की कक्षा में लॉन्च किया गया था और 24 सितंबर 2014 को मंगल की कक्षा में प्रवेश हुआ था। ठीक है, तो कब हुआ था? 24 सितंबर 2014 को। सभी लोगों को याद रख लेना है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न मंगलयान से भी आपके बन सकते हैं। भारत इस प्रकार अपने पहले प्रयास में मंगल की कक्षा में प्रवेश करने वाला पहला देश बना था, है ना, पहला देश बना। यह चौहत्तर मिलियन डॉलर की रिकॉर्ड कम लागत पर पूरा हुआ था। तो सभी लोगों को याद रख लेना है कि मंगल की कक्षा में प्रवेश करने वाला पहला देश बना था पहले प्रयास में। कौन बना था? तो भारत बना था और इसकी जो लागत थी वो चौहत्तर मिलियन डॉलर थी, है ना। और ये कब लॉन्च किया गया था? तो 5 नवंबर 2013 को लॉन्च किया गया था। अगर एम ओ एम का पूरा नाम पूछा जाता है तो मंगल ऑर्बिटर मिशन, जिसे मंगलयान के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, बहुत बढ़िया ऐसे क्वेश्चन बनेंगे आपके। एम ओ एम को 24 सितंबर 2014 को सुबह 8:23 बजे मंगल की कक्षा में रखा गया। अंतरिक्ष यान में पेलोड के रूप में 5 वैज्ञानिक उपकरणों के 15 किलो 33 पाउंड के साथ 1337 किलोग्राम उनतीस सौ अड़तालीस पाउंड का प्रक्षेपण द्रव्यमान था। राष्ट्रीय अंतरिक्ष समाज ने विज्ञान और इंजीनियरिंग श्रेणी में मार्स ऑर्बिटर मिशन टीम को 2015 अंतरिक्ष पायनियर पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। बहुत बढ़िया है, तो आपको याद रख लेना है, राष्ट्रीय अंतरिक्ष समाज ने विज्ञान और इंजीनियरिंग श्रेणी में मार्स ऑर्बिटर जो मिशन टीम थी, मार्स मंगल मंगलयान मिशन टीम थी, उसे 2015 में अंतरिक्ष पायनियर पुरस्कार से सम्मानित किया था। ये चीज भी आपको याद रखनी है। दूरसंचार और संसाधन प्रबंधन, भारत अपने उपग्रहों के संचार नेटवर्क का उपयोग करता है। भूमि प्रबंधन, जल प्रबंधन, है ना, जल संसाधन प्रबंधन, प्राकृतिक आपदा पूर्वानुमान, रेडियो नेटवर्किंग, मौसम पूर्वानुमान, मौसम संबंधी इमेजिंग और कंप्यूटर संचार जैसे अनुप्रयोगों के लिए दुनिया में सबसे बड़ा है। तो सभी को याद रख लेना है कि भारत उपग्रहों के संचार नेटवर्क का उपयोग करता है। निम्न में से बताइए किसमें करता है, तब आपको चार विकल्प होंगे, आपको ये सारे के सारे पता होनी चाहिए।
आईआरएस उपग्रहों को भारतीय प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन कार्यक्रम के साथ पाँच भारतीय शहरों में क्षेत्रीय रिमोट सेंसिंग सर्विस सेंटरों के साथ 20 भारतीय राज्यों में रिमोट सेंसिंग एप्लीकेशन सेंटरों के साथ आवेदन मिले, जो आर्थिक विकास अनुप्रयोगों के लिए आईआरएस छवियों का उपयोग करते हैं। इनमें पर्यावरण निगरानी, मिट्टी के कटाव का विश्लेषण और मृदा संरक्षण उपायों का प्रभाव, वानिकी प्रबंधन, वन्य जीव अभ्यारण्यों के लिए भूमि कवर का निर्धारण, भूजल संभावित क्षेत्रों का परिसीमन करना, बाढ़ की मैपिंग, सूखे की निगरानी, फसल की कटाई का अनुमान लगाना और कृषि उत्पादन अनुमान प्राप्त करना, मत्स्य निगरानी, खनन आदि इसमें शामिल है। अब बात कर लेते हैं रक्षा। रक्षा में देख लेते कैसे अंतरिक्ष का सहयोग है। भारतीय रक्षा मंत्रालय के एकीकृत रक्षा सेवा मुख्यालय के तहत एकीकृत अंतरिक्ष सेल की स्थापना सैन्य उद्देश्यों के लिए देश की अंतरिक्ष आधारित संपत्तियों का अधिक प्रभावी ढंग से उपयोग करने और इन सब परिसंपत्तियों के खतरों को देखने के लिए की गई है। चौदह सैटेलाइट्स के साथ, जिसमें जी सैट सेवन ए भी शामिल है, विशेष सैन्य उपयोग के लिए और शेष दोहरे उपग्रहों के रूप में भारत में आकाश में सक्रिय चौथे उपग्रहों की संख्या है, जिसमें क्रमशः भारतीय वायुसेना और भारतीय एशिया के विशेष उपयोग के लिए उपग्रह शामिल हैं। जी सैट सेवन वन विशेष रूप से भारतीय वायुसेना के लिए एक उन्नत सैन्य संचार उपग्रह भारतीय नौसेना के जी सैट सेवन के समान है और जी सैट सेवन ए नेटवर्क के केंद्रित युद्ध क्षमताओं को बढ़ाएगा। कौन सा? जी सैट सेवन ए। और जो जी सैट सेवन ए विशेष रूप से भारतीय वायुसेना के लिए एक उन्नत सैन्य संचार उपग्रह है। तो ये किसके लिए है? ये भारतीय वायुसेना के लिए जी सैट सेवन ए। तो ये चीज आपको याद रखनी है, ठीक है। हाँ, अंतरिक्ष केंद्र पढ़ लेते हैं दोस्तों। अब आपके प्रश्न पत्र में अंतरिक्ष केंद्र जरूर पूछे जा सकते हैं आपके परीक्षा में कि कौन सा अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पर है, ठीक है। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र बी एस एस सी ये तिरुवनंतपुरम में है, है ना, याद रखते जाना है। तरल प्रणोद प्रणाली केंद्र एल पी एस सी ये तिरुवनंतपुरम में है। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र है ना, जिसे हरिकोटा जाना जाता है, हरिकोटा में है, आंध्र प्रदेश, ठीक है। इसरो प्रणोदन परिसर ये महेंद्रगिरी में है, ठीक है, ये कहाँ पर है? महेंद्रगिरी। इसरो सैटेलाइट सेंटर ये बेंगलोर में है। इसरो तो सभी को पता है कि इसरो का मुख्यालय बेंगलोर में है, है ना। अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र ये अहमदाबाद में अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र, इनको याद रख लेना। अगर एक भी अगर आपका आएगा तो आपका एक नंबर बन जाएगा यहाँ से। National remote sensing sensing centre ये हैदराबाद में है। इसरो इनर्शियल सिस्टम यूनिट ये तिरुवनंतपुरम में है। विकास और शैक्षिक संचार इकाई ये अहमदाबाद, ठीक है। Master control facility Hassan Karnataka में है। ISRO telemetry tracking and command network कहाँ पर है? तो ये कहाँ पर है? बेंगलुरु में। इलेक्ट्रो ऑप्टिक्स सिस्टम बेंगलुरु के लिए प्रयोगशाला है ये। Indian institute of remote sensing, ये कहाँ पर है? देहरादून में। तो ये सारे के सारे जो आपके अंतरिक्ष केंद्र है इनको याद रख लेना है, है ना। इसकी पीडीएफ आपको मिलेगी टेलीग्राम ग्रुप में। टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ने के लिए आपको टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करना है, उसमें सर्च करना है आईएएस स्टडी ट्रैक, ठीक है। और अंतरिक्ष केंद्र देखेंगे, एंट्रिक्स कॉरपोरेशन इसरो बेंगलोर की मार्केटिंग शाखा है। भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला अहमदाबाद में है। राष्ट्रीय वायुमंडलीय अनुसंधान प्रयोगशाला गंडकी आंध्र प्रदेश में है। उत्तर पूर्वी अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र ए उमियम में है। सेमीकंडक्टर प्रयोगशाला ये कहाँ पर है? मोहाली। भारतीय अंतरिक्ष विज्ञान और प्रौद्योगिकी संस्थान तिरुवनंतपुरम भारत का अंतरिक्ष विश्वविद्यालय है। ये सभी को याद रख लेना। इसरो कार्यक्रम, इसरो के जो कार्यक्रम है वो देखते हैं। भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम उन्नीस सौ बासठ में तिरुवनंतपुरम के पास थुम्बा में स्थित Thumba equatorial rocket launching station में शुरू हुआ था। अगर आपसे पूछा जाएगा कि भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम कहाँ से शुरू हुआ था, तब आपको उन्नीस सौ बासठ में तिरुवनंतपुरम के पास थुम्बा में स्थित Thumba equatorial rocket launching station T E R L S में शुरू हुआ, ठीक है। सैटेलाइट टेलीकम्युनिकेशन अर्थ स्टेशन एक जनवरी उन्नीस सौ सड़सठ को अहमदाबाद में स्थापित किया गया। यहाँ से अगर क्वेश्चन आपका बनेगा कि सैटेलाइट कम्युनिकेशन अर्थ स्टेशन कब स्थापित किया गया, तब आपका उत्तर होगा एक जनवरी उन्नीस सौ सड़सठ में, और कहां पर स्थापित किया तब आपका उत्तर होगा अहमदाबाद में, ठीक है। भारत का पहला स्वदेशी लगने वाला रॉकेट आर एच सेवेंटी फाइव बीस नवंबर दो हज़ार उन्नीस, दो उन्नीस सौ सड़सठ को लॉन्च किया गया। यहाँ से भी आपका क्वेश्चन बनेगा कि भारत का पहला स्वदेशी लगने वाला जो रॉकेट है वो कौन सा है? आर एच सेवेंटी फाइव है। ये कब लॉन्च किया गया? बीस नवंबर उन्नीस सौ। तो यहाँ से जितने भी फैक्ट मैं बता रहा हूँ वो आप नोट्स जरूर कर लेना, यहाँ से क्वेश्चन आपके बन सकते हैं। आर्यभट्ट उन्नीस अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर को पहला भारतीय उपग्रह लॉन्च किया गया था। इसे पूर्व सोवियत संघ से लॉन्च किया गया था। ये सभी को याद रख लेना। आपसे पूछा जाएगा कि पहला भारतीय उपग्रह कौन सा है, तब आपका उत्तर होगा आर्यभट्ट। और ये किसे, किसके सहयोग से लॉन्च किया गया था? ये सोवियत संघ में, संघ से लॉन्च किया गया था। ये चीजें अभी याद रखना है, ठीक है। उन्नीस सौ पचहत्तर छिहत्तर के दौरान इसरो ने नासा के साथ मिलकर टीवी प्रसारण के लिए अंतरिक्ष संचार प्रणाली के उपयोग के साधन विकसित किए। यह प्रोजेक्ट सैटेलाइट इंस्ट्रक्शन टेलीविजन प्रयोग के परिणाम स्वरूप हुआ। कार्यक्रम एस I T E दुनिया में सबसे बड़े समाजशास्त्री प्रयोग के रूप में प्रतिष्ठित। लगभग दो लाख लोगों को लाभान्वित किया गया, जिसमें छह राज्यों के चौबीस सौ गांवों को शामिल किया गया। और अमेरिकी प्रौद्योगिकी उपग्रह ए टी एस सिक्स का उपयोग करके विकास उन्मुख कार्यक्रमों को प्रसारित किया गया। रोहित, रोहिणी टेक्नोलॉजी पेलोड के साथ एस एल बी थ्री का पहला प्रायोगिक प्रक्षेपण बोर्ड पर अगस्त उन्नीस सौ उपग्रह को कक्षा में नहीं रखा जा सकता था। Satellite launch vehicle three S L V three पहला, भारत का पहला लॉन्च व्हीकल है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, अगर आपसे पूछा जाएगा कि भारत का पहला लॉन्च व्हीकल कौन सा है तो तब आपका उत्तर होगा S L V three, S L V three है ना। लॉन्च वाहन जो होता है वो होता है एस एल वी थ्री, सभी को याद रखना है। एस एल वी थ्री का दूसरा प्रायोगिक प्रक्षेपण है रोहिणी उपग्रह, सफलतापूर्वक कक्षा में रखा गया 18 जुलाई 1980। भारतीय राष्ट्रीय उपग्रह प्रणाली इनसैट वन ए को 10 अप्रैल उन्नीस सौ बयासी को लॉन्च किया गया था। यह प्रणाली संचार, प्रसारण और मौसम विज्ञान के लिए थी, है ना। भारतीय राष्ट्रीय उपग्रह प्रणाली जो है कब लॉन्च किया गया था ये? जो है 10 अप्रैल उन्नीस सौ बयासी को। इनसैट ए 10 अप्रैल उन्नीस सौ बयासी को लॉन्च किया गया था। यह प्रणाली संचार, प्रसारण और मौसम विज्ञान के लिए थी। कार्यक्रम देख लेते हैं। 2 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को पहला इंडो सोवियत मानव युक्त अंतरिक्ष मिशन शुरू किया गया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, अगर आपसे पूछा जाएगा कि पहला इंडो सोवियत मानव युक्त अंतरिक्ष मिशन कब शुरू किया गया था, तब आपका उत्तर होगा 2 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी में। और राकेश शर्मा अंतरिक्ष में जाने वाले पहले नागरिक बने थे इसी समय, है ना। आपसे पूछा जाता है अंतरिक्ष में जाने वाले पहले भारतीय नागरिक कौन थे, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तब आपका उत्तर होता है राकेश शर्मा। ठीक है, ये चीज आपको याद रखनी है। पहला operation Indian remote sensing satellite I R S one A सत्रह मार्च उन्नीस सौ अट्ठासी को लॉन्च किया गया था। 24 मार्च उन्नीस सौ सतासी को ऑगमेंटेड सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल का पहला विकासात्मक लॉन्च किया गया था। जी सैट वन के साथ जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल का पहला विकासात्मक प्रक्षेपण 18 अप्रैल 2001 को श्रीहरिकोटा से किया गया। P S L V C eleven P S L V C eleven ने 22 अक्टूबर 2008 को हरिकोटा से चंद्रयान फर्स्ट को सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया था। अगर आपसे पूछा जाएगा कि चंद्रयान फर्स्ट को लॉन्च करने वाला जो वाहन था वो कौन था, तो इसका नाम था P S L V C eleven. ठीक है, याद रख लेना, या व्हीकल कौन था। तो कार्यक्रम में देख लेंगे 5 नवंबर 2013 को P S L V C twenty five ने सफलतापूर्वक हरिकोटा से Mars orbiter mission, Mangalyaan mission, अंतरिक्ष यान लॉन्च किया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अगर आपसे पूछा जाएगा कि मार्स ऑर्बिटर मिशन या मंगलयान मिशन किस व्हीकल से लॉन्च किया गया था, तो आपका उत्तर होगा P S L V twenty five से लॉन्च किया गया था। कब लॉन्च किया गया था? 5 नवंबर 2013 को लॉन्च किया गया था। ये चीजें आपको याद रख लेनी है। ठीक है, 15 फरवरी 2017 को P S L V C thirty seven workhorse का उनतालीसवां मिशन, इसरो का प्रक्षेपण यान, इसरो के कार्टोसेट, इसरो टू श्रृंखला के उपग्रह का वजन 1714 किलोग्राम और दो इसरो नैनो उपग्रहों जिसका नाम INSAT in I N S one A eight दशमलव चार किलोग्राम और I N S one B नौ दशमलव सात किलोग्राम और एक सौ एक नैनो उपग्रह हैं। भारत का नवीनतम उपसार और नवीनतम जो संचार उपग्रह जी सेट सेवनटीन को 29 जून 2017 को कोरो फ्रेंच गुआना से Ariane five B A two thirty eight में इनसेट जी सेट प्रणाली में शामिल किया गया था, है ना। भारतीय का जो नवीनतम जी सेट सेवनटीन है, G sat seventeen meteorological data relay के लिए उपयोग जो है उपयोग किया जाता है या तैयार करता है। P S L V C forty two सोलह सितंबर 2018 को सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से दो विदेशी उपग्रहों का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण करता है। तो यहाँ से आपके छोटे-छोटे क्वेश्चन जो आपसे हमेशा पूछे जाते हैं या अंतरिक्ष विज्ञान से जो क्वेश्चन बन सकते हैं उनके बारे में दोस्तों हमने चर्चा की है। अंतरिक्ष विज्ञान का ये पार्ट हमारा थ्री था। पहले पार्ट में हमने अंतरिक्ष वैज्ञानिकों का परिचय पढ़ा, दूसरे पार्ट में हमने अंतरिक्ष कार्यक्रम के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी दी, है ना। फिर तीसरे कार्यक्रम में और भी महत्वपूर्ण जो भी मिशन थे, चंद्रयान, मंगलयान, इनके बारे में भी जाना, है ना। जो भी व्हीकल वाहन थे उनके बारे में जाना। तो इनके बारे में हमने सभी जो प्रश्न हैं वो किए हैं। अब एक वीडियो और आपका आएगा दोस्तों जिसमें हम आपको प्रश्न करवाएंगे, फिर आपका अंतरिक्ष विज्ञान वाला टॉपिक क्लियर हो जाएगा, ठीक है। Self study classes with Sumit Jain YouTube channel पर ये लाइव कक्षाएं हैं, तो देख लें आप लाइव कक्षाएं। दोपहर ढाई बजे शिक्षा शास्त्र, शाम को चार बजे हिंदी साहित्य, शाम को साढ़े छः बजे पर्यावरण, शाम को साढ़े सवा सात बजे बाल विकास, सात पंद्रह पर रात्रि नौ बजे फिर हिंदी साहित्य का टेस्ट, फिर रात्रि साढ़े ग्यारह बजे करंट अफेयर्स का टेस्ट। तो ये सारे के सारे जो है लाइव क्लासें चलती हैं और साथ ही आपको संपूर्ण नोट्स निःशुल्क उपलब्ध करवाए जाते हैं टेलीग्राम ग्रुप में। टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने के लिए I A S study trick search करना है, ठीक है। सभी लोग टेलीग्राम ग्रुप से अवश्य जुड़ना है दोस्तों। वीडियो को सभी लोगों को लाइक करना है और शेयर करना है। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। जय हिंद।